तो आज मैं आपको बताऊंगा कि जो हमारा CT6 भी ट्रांस्मीटर होता है उसमें बहुत अच्छा ट्रांस्मीटर होता है लेकिन उसमें एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम कह सकते हैं या क्लिच भी खह सकते हैं वो यह है कि यह ट्रांस्मीटर का जो एक प्रॉब्लम है कि इसका जो चैनल नंबर 5 और 6 है वो एक अगर आप ट्रांस्मीटर यूश करेंगे तो वो शायद आपको फेस करना पड़े तो वो प्रॉब्लम यह है कि जो आपका चैनल नंबर 5 और 6 है यह जोनों दो चैनल हैं, यह दोनों आपके work करना बंद कर देते हैं, आप चाहें इनको कहीं भी ऐसे ऐसे रोल करेंगे, यह नहीं होंगे आपसे, अब आपको डर लगेगा कि क्या इतना महांगा हमने, मतलब cheap paste है बट है तो को भी costly, तो हमने इतना अच्छा transmitter लिया और हमारे चैनल से खराब हो गए, तो आपको इस case में घबराना नहीं है, क्योंकि यह जो चीज़ें होती है, सबके साथ हो रही होंगी, तो इसका भी solution इन्होंने दे रखा है, वो है default setting, एक default setting नाम की चीज़ होती है, इस transmitter के अंदर, जब आपके channel number 5 और 6 वो करना बंद कर देते हैं, तो एक default setting होता है, मैं आपको open करके दिखा सकता हूँ अभी, default setting हाँ, यह जो आप देख सकते हैं, यह है default setting इसका, मैं इसे download करने का link आपको दे दूँगा, ताकि आपको इसे download करने problem ना हो, तो यह default setting जब आप apply करेंगे, double click करके, तो आपके जो channel से वो वापिस work करने हो जाएंगे, इससे क्या होता है, कि अगर आपने कोई setting change की होती है, तो वापिस जो भी setting पहले से होती है, वो default हो जाती है, तो यह बहुत अच्छी चीज़ है, कि अगर आपके साथ ऐसा problem होता है, तो आप इसे solve कर पाएंगे, इसका link म ने दे दूँगा, ताकि आप इसे download करके अपने laptop से वापिस अपने दोनों channels को वापिस से work में ला सकते हैं, इस video में ही खतब करता हूं, नमस्कार, bye bye, और मेरे channel को कर लीजे subscribe for more tech videos,